तो शुरू करते हैं आज हम लोग बहुतिक विग्ञान क्लास 12 की बैदु छेत्र के आंकिक ब्रस्त बाला जी प्रकासन से हैं और ये पहले चैप्टर का दस्वापाइट है और इसमें जो फार्मूले यूज में होंगे वो कौन कॉल से हमने यहां पर लिख भी दिये हैं जैस और एक बिन दुआवेस के कारण जो बैदु छेत्र होता है यह बराबर नौ गुड़े दस्की घादनों इंटू आवेस क्यूं और इंटू आर स्कॉर दूरी ओ बैदु तुदुरू क्या होता है बैदु दुदुरू आगून पी बराबर टू क्यूं यहल होता है और ऐसे ही बल युग मागून यह बल आगून क्या होता है एक समान बैदु छेत्र में रखे दुदुरू अलगने वाला बल आगून पी इसाइन ठीटा ठीक है तो जो पहला है कोश्चन बाला जी प्रकासन का उस दिया गया है एक पांच दसम्लो जीरो गुड़े दस की घाद माइनस आठ कूलाम बिंदु आवेश से कितनी दूरी पर बैदु छेत्र की तीड़ता चार सो बचास गुल्ड प्रतिमीटर होगी तो एक बिंदु आवेश दिया गया है कोई जिसका मान कितना है चार पांच दसम्लो जीरो गुड़ा दस की घाद माइनस आठ कूलाम का बिंदु आवेश से कितनी दूरी पर ये मान लिया कोई एक बिंदु आवेश क्यों है इससे कितनी दूरी पर दूरी क्या मान देंगे आर कितनी दूरी पर जो है बैदु छेत्र की तीड़ता यानि ए जो है चार सो पचास गुल्ड प्रतिमीटर होगी ठीक है तो का भी निकालना क्या है हमको दूरी यानी और फार्मूला क्या होता दूरी के लिए सूत्र क्या होता बैद उच्छे इबराबर नौव गुड़े दस की घात नौव और इंटू में क्यूं अबान में आर वैलू को पुड़ करेंगे तो इकी वैल्यू कितनी है चार सो पच्छ गुड़े दस की घात नौव इंटू में क्यूं कामान कितना पांस अबलों का मतलब पांच लिख देंगे और गुड़े में कितना है दस की घात माइनस आट और बटे में कितना आ रहा है आरगा जाए नव इकन नौव पच्छे 35 और यह किया मचा यहां परें जीरो पांच यहां पर दस की घात कितना है नौब है और यहां का तो बच्चे को कितना तस की घात है यानि की दस और नीचे कितना बच्छा आप क्या करेंगे दस सब्सक्राइब अब इसका इफ़र बुड़ा करेंगे तो आर स्कॉयर की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन यानि आर की वैल्यू आजाएगी प्लस माइनस और वैल्यू हमेसा क्या लेते हैं बाज दूरी ना तो आर की वैल्यू कितनी मीटर आजाएगी एक में तो यह होगा इसका पहला कि और दूसरा होता है न्यूटन प्रतिकूलां तो आगे दीकते हैं एक कोई एक अलफा कुलाम यह कोई एक अलफा कण है हें खेसे कर एक हजार नियूटन प्रतिकूलाम में एक हजार नियूटन प्रतिकूलाम के मैं इस्तित्ष तो यह अलभा कड कोईए Miles तो आगे क्या है जब भी कोई आवेसित कड किसी पैदु छेत्र में आता है तो उस पर एक बल लगता है अब क्योंकि हमको पता है कि जो अलफा कण होता है उसके उपर दो इलेक्ट्रान के बराबर धनावेस होता है अलफा कड़ पर दो इलेक्ट्रान के बराबर क्या होता है धनावेस यानि क्यूं बराबर कितना हो गया आवेस कितना है इसके पास दो इलेक्ट्रान के बराबर अलफा कड़ पर धनावेस ही होता है तो आगे हमने सूद्र पढ़ा सब्सक्राइब कितने हजाब कितने हजाब एक हजार और कितना दिया गया है कितना होता है सब्सक्राइब कितना होता है एक हजार को हम लिख सकते हैं दस की घार टीन प्लस का ना तो तीन जीरो प्लस के और उन्नीस जीरो माइनस के तो बचेगा कितना माइनस का सोला होता होता है और यह क्या निकल गया बल का मातरग क्या होता है नियूटन इसका मातरग हो गया नियूटन और यही क्या बन जाएगा इसका नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं तो इसमें क्या कह रहा है पांच गुडे 10 की घार माइनस 4 पूला मावेस पर 2 दसमलो 5 पांच न्यूटन का बल कायर करता उस बिंदू पर वैदुछेद्र की तीवरता की कड़ना कीजिए या ग्यात कीजिए तो तीसरे नंबर में आवेश कितना दिया गया है किनूं का मान पांच गुड़े दस की घात माइनस चार कूलाम और साथ ही साथ बल कामाल दिया गया है दो दसम्लव दो पांच न्यूटन हमको बैदुछेट्र की तीवरता निकालने यानि यानि इवराबर सुत्र क्या पढ़ा है एफ और क्यू दिया जाएगा तो एफ आपां कीदू F की वैलू 2.25 Q की वैलू 5 गुड़े 10 की घात माइनस 4 दसमलो हटाएंगे तो कितने 0 नीचे बढ़ेंगे 2 0 बढ़ेंगे अब माइनस का 4 नीचे प्लस में उपर जाएगा तो नीचे माइनस उपर जाएगा तो 25 गुड़े 10 की घात हो गया चार और नीचे कितना हो गया 500 कैंसल करेंगे तो कितना हो जाएगा 25 नवाई कितना हो था चलिए 25 से नहीं काटेंगे इसे काटेंगे हम 5 से 5 इक हैं 5 कितने 0 बचे 2 5 और 20 25 पच्चा हां 25 गुड़े 10 की घात कितना गया चार और यह कितने 0 है दो जीरो नीचे प्लस के हैं उपर जाएगे दो जीरो माइनस के तो हल करेंगे तो कितना हो जाएगा 45 गुड़े 10 की घात कितना हो गया सौक्ण मात्रक लिखेंगे इक मात्रक नीउटन और आवेस का मात्रक घूलल मुझे वंडया तीसरे नंबर का अंसर चौथा नंबर क्या कह रहा है चौथा नंबर क्या कर रहा है ही इसके नाभिक से तो हेलियम परमाडू का नाभिक है और पता है इसके पास कितने इलेक्टान और प्रोटान होते है दो इसके नाभिक से 10 की घात माइनस 4 10 की घात माइनस 9 दूरी दी गई है त्रिजाए 10 की घात माइनस 9 मीटर कि नेनोओ मीटर जयसकते हैं क्या निगालनी है फैद्दू छेट्र की यह क्या दिया गया है आवेस नाभिक में क्या रहता है प्रोटान जितने इलेक्ट्राण होते हैं उतने ही की पास ही आपके तो पर behö लिए इसके पास धे अबेस दिया गया और दूरी दी गही है तो यही सूत लगेगा बल दिया जाता तो उपर वाला सूत तो इबेस्पाइब निकालेंगे एबेस्ति गहान कितने अलेकरण दो इलेकरण बरावेस एक दसंबलो 6 गुड़े 10 की घात माइनस 19 और बटे में आर स्कॉयर दूरी कितनी दी गई है 10 की घात माइनस 9 का होल स्कॉयर करते हैं हल करेंगे इसे तो 16 32 हो जाएगा अब 9 से गुड़ा कराएंगे 32 का गुड़ा किसे करा रहे हैं नव से तो दो नवा अठारा और नो तरीक 27 और एक 28 कितनी संख्या आगे दसंबलो एक तो 28 दसंबलो कितना हो गया आठ बुड़े में 10 की घात यह 9 प्लस का है और नीस माइनस तो बचेंगे कितने माइनस के दस नीचे कितना बचा नव दूनी अठारा वो भी माइनस का है उपर जाएगा अठारा तो प्लस का हो जाएगा और प्लस का मतलब क्या हुआ उपर प्लस हो गया अठारा और दस कि कितने थे माइनस के तो बचेंगे कितने अब एक संख्या आगे जब दसंबलों ले जाएंगे तो प्लस प्लस का बढ़ जाएगा एक और जीरो तो क्या कह रहा है वो भी देख लेते हैं इसमें कह रहा है दस की घात माइनस नौ कूलाम का कोई एक बिंदू आवेस क्यों है कितनी दूरी दूरी पर दॉतर की होड़ दस सेमी उतर की खर लेते हैं अवेस यहाँ पर रख का गया है यह इन रिस हैं यह नौर्थ और होजाया ऑजाएगाँ यह इसकी दिसा भी किधर जाएगी कि इधर जायेगी क्योंकि आवेस कितनी दूरी पर जाना है 10 mm कि धर जाना है उत्तर जाता है और समी चेचेच ऑर उत्तर की जाता है दूर है अगर मयनस गावैस होता तो तैक को न्योटिगर हो जाता है ओस तो जो ढोगत दूरी दी गए कितने सेंटीमीटर दस सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे हमने बता था दस की गात माइनस दो से गुड़ा करेंगे सेंटीमीटर से मीटर में जाएंगे तो बड़ी संख्या बड़े माप छोटे से बड़े में जाएंगे तो माइनस और बड़े से छोटे में आएंगे तो प्लस हमको क्या निकालनी है एक आमान निकालना है 9 गुड़े 10 की घात 9 इन्टू में Q अपान क्या पढ़ा है और क्या प्लस नो क्यों का मान लिखेंगे तो क्यों का मान कितना है आवेस कितना 10 की घात 1-9 और बटे में आर की वैलू कितनी है आप डस भुड़े रपली औरस कि कितनी है कितनी मैंनस की मीटर अथ लिए ओर दस की माईनस की मीटर यहां कि यहां। माइनस कनो प्लस कनो क्या हो जाएगा और एक दो माइनस के दो है उपर जाएंगे तो प्लस के दो तो गुड़े में दस की घाथ दो सो अर्णा सो से कराएं लोगत कितना अनुटर की तीर व्रता हुर्ट और यही क्या बन जाएगा या बन इसलिए नाट की और बैदुचेत्र की दिसाव होगी तो नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं कि कोश्चन नमबर छे है किसी स्थान पर एक हजार न्यूटन प्रति पूलाम का बैदुच्चे पश्चिम की और इस छेत्र में है इस छेत्र में ऐसी वस्तु इस्तित है जिस पर दस की घाच छे इलेक्ट्रान की अधिक्ता है इलेक्ट्रान ज्यादा है इसका मतलब रेडावेसित वस्तु वस्तु पर लगने वाले बलकि दिसा तथा परिमार ज्याद कीजिए तो चलिए हम देख लेते हैं तो कोई पूरा प्रशिंद बना लेते सबस्वाइब के तो यह हो गया पूरा इस है वेस्त और यह वन गया अमारा नाइं और यह हो गया तो देखते हैं इसमें क्या गह रहा है किसी इस्थान पर दस की घाव एक अजान न्यूटन प्रतिकुलां का बैदुच्छेत्र पश्चिन की ओर है तो पश्चिन की ओर माल लेंगे कोई एक स्थान है यहां पर है यहां पर बैदुच्छेत्र इस ओर पश्चिन की ओर जा रहा है यहां पर बैदुच्छेत्र कितना है एक हजार न्यूटन प्रतिकुलांग यह क्या है मारा बैदुच्छेत्र किस ओर जा रहा है पश्चिन की तो इस छेतर है तो यह से बदु छेत्र होगया हमारा मालेंगे अ की बदु छेत्र हमारा इतना हो गया तो इसी छेत्र में इसी फिर में एक एसिवास नहीं जिस पर कितने इलेक्ट्रान के दिखता है विह भी युए वश्थ करना अधिक जाएगा तो वसततना जाएंगीनावेस ही तो हो जाएगी ठीक है युए है कि अधिक है अब हम सब लोग जानतें हैं कि जो बैदुद्द च्येतर गहीं एक प्लस की माइनस की प्लेट है .ीचे म्लहलं की और क्या रहता हमेंसा बादू जहीं अगर इसमें कोई धनावेस डिया जाएगा ? तो तो ये बादू छेत्र धनावेस पर अपनी दिशा में पर लगाता है ऑ्हाछभ अपनी दिशा में लगाता है प्रदिकर्सन और नीचे वाला क्या है माइनस यह से क्या करेगा अगर यहीं परहन क्या रख दे कोई रड़ा वेसित वस्तु तो बैदुचेत्र अपनी विप्री दिसा में बल लगाता है यानि बल बैदुचेत्र समय कहां है नीचे की ओर तो बल कहां लगेगा उपर क्योंक वस्तु गोते समय कि तो बन लगेगा जो आजा लियु कि दिसा में यहिनिल बड़ागा मिल्दुचेत्र कि दिश इंटू क्यों और यू बराबर क्या पढ़ा गया क्यों बराबर पढ़ा गया एन इंटू ए ठीक है या डायलेक्ट रख देंगे कोई बात नहीं इका माल इस बैदुचेत्र की ब्रता एक हजार आवेस कितना है दस की घार छे इलेक्ट्रान का आवेस है अधिक है ना तो क्यो बराबर एन इसूत्र लगाएंगे तो दस की घार छे हो गया क्या आवेस अब क्योंकि इलेक्ट्रान अधिक है तो आवेस कैसा होगा और हम हमेशा परिमार ले करके चलते हैं ना माइनस प्लस दिसा बताता है अब यहां पर कितने हो गए एक दो तीन जीरो यहां छे जीरो है टोटल कितने जीरो गए नो एका मानेग दसव्लोज चेख उड़े 10 की घार माइनस 19 हर करेंगे तो 19 माइनस का 9 बचेगा कितना 10 कि भाइनस 10 किसकी वैलू आगे बल की वैलू आगे ऑबल का मात्रक क्या होता है निउटन होता है और दिसना इसकी क्या होगी और्व की ओर स्थिए अब नेक्स पॉस्चिन नमबर सेवन देखते हैं माइनस उन्नीस कूलाम तथा बीस गुड़े दसकी घाथ माइनस उन्नीस कूलाम के दो बिन्दु आवेस पर दो मीटर की दूरी पर दो बिन्दु आवेस हैं एक माल लेंगे क्यूवन है और इसी से कितने मीटर दूरी पर दो मीटर की दूरी पर एक दूसरा आवेश है पहले आवेश पर 5 गुड़े 10 की घाथ माइनस 19 पहला आवेश है इतने कुलाव का आवेश है पहले वाले और दूसरे वाले पर 20 20 बुड़े 10 की घाथ माइनस 19 कूलाम का आवेश है और इस दोनों के बीच की जो दूरी है दो मीटर कितने मीटर है दो मीटर आइसे लिखे दे हैं अब आगे उनको मिलाने वाली यानि दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा कि किस बिंदु पर बैदु छेत्र सूनने होगा यदि इस बिंदु पर आवेश एक क्यों रखे तो इस पर कितना फल लगेगगा तो फोंड़े लेंगे वह बिंदु यह अर यहाँ पर यही मत्यों ठेट रह उसका मान कितना है जीयर ठीक है तो थोड़ा से समझेंगे इसे यह भी अपनी आम में कौन सा अवेस है और इस बिंदु पर परिणामी प्रता कितनी है जीरो पहला आवेस धनावेस के कारण बिंदु पी पर जो बैदुच्चेतर उत्पन्यों वो इससे क्या जाएगा अब ऐसे आवेस क्यों भी धनावेस है तो धनावेस के कारण यह जो अपना यहां पर पर फैदुच्चेतर उत्पन्यों करेगा वह भी जाएगा इससे और यह क्या हो गया अब ध्यान से जो कौन ज्यादा है कौन गम यह हमें पता नहीं है कि तो आवेस दूरी हमको पता नहीं है तो इसलिए और यह दूरी क्या माल नहींगे हम एकस ठीक है तब यह कितनी दूरी बचेगी टोटल दूरी कितनी थी तो इधर चला गया निकल गया कितना एकस क्यों कितना दो माल मैस एकस ठीक है ना तो अब क्योंकि e1 वा e2 एक दूसरे के क्या है विपरीत तो यह जुड़ेंगे कि घटेंगे या घटेंगे अब क्योंकि e2 बरावर हमने क्या पढ़ा है जीरो परिणामिती प्रता क्या है बिन दुपी पर जो बैद्धु छेत रहा वो कितना है करेंगे तो इवन माइनस एटू को इधर लाएंगे तो इवन जो है किसके बरावर हो गया एक्टम क्लियर बात समझ लेते हैं क्योंकि हमने पढ़ा है कोई एक आवेस जो होता है वो अपने से आर दूरी पर कितना बैद्धु छेत रुद्पने करता है के क्यूं और और स्कॉर्ण तो वैसे यह आवेस किव जो है अपने से कितनी दूरी पर एक्स दूरी पर यानि बिल्दु पी पर कितना बैद्धु छेतर रुद्पने करता है के इंटु आवेस कॉन सा है क्यूं यू बट्टे दूरी कितनी है एक्स का इसकॉर्ण ऐसे ही इटू की बात करेंगे तो आवेस कितना बैदू छेतर उत्पन करता है के इंटू आवेस कौन सा है क्यूंटू दोनों के बीच की दूरी कहां पर उत्पन करता है कितनी है पांच गुड़े दस की घात माइनस बटे में कितना है यह क्या करेंगे इन दोनों को MULTIPLY कराएंगे तो क्या हो जाएक इधर देख लेएं. एकस स्क्वाइर का चार से बुड़ा कराएंगे तो चार एकस को जाले का यह ऊपर जाकर के कितना 2- X 24 अब क्या करेंगे दो नोह ओर से यहां परिसे लिख सकते 2 X का होग इसकर की सकते 2- फॉस टूप्लस माइनश रूट हटाएंगे तो स्वाय हरळा बाचेगा कितना 2- माइनसड़ एक एक बार क्या करेंगे सब अर ऑर अंदर में खत में एक्स वाला इधर माइनस है उधर जाएगा तो प्लस में तो 2x है एक्स इधर एक और आगया तो कितने x होगे एक्स बराबर करेंगे तो दो बटा दो बटा तीन मीटर आगया यानि कि पांच गुड़े दस की गात माइनस 19 उलाम आवेस से बिंदुपी की जो दूरी है यानि एक्स हो कितनी है दो बटा तीन मीटर है अब ऐसे ही जब निगेटिव वाला लेंगे चिन तो निगेटिव च क्राइंगे तो माइनगा है किका दो दो अमान अतार पांच बुडे दस की हाद माइनस 19 तो माइंस चेत्र का मान कितना हो रहा है लिख देंगे यहीं पर अता है पांच गुड़े दस की गात माइनस 19 कूलाम वाले आवेश से दो बटा तीन मीटर की दूरी पर वैदुच्छेत्र का मान कि वैदुच्छेत्र की तीप्रता सूने होगी यहीं क्या बन जलेगा इसका अंसर तो सेकेंड केस में क्या कह रहा है यह इसी बिंदू पर हम क्या ब्रहां रखें तो यह यह बिंदू पर आभे खनी तो यहां पर ब्रहां चत्र की प्टिंटर यहां पर कोई भी बाइदूच्छेत्र नहीं ठीक है ना